हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैप तो माई चैनल रियल वंद मधूल प्लॉकर और आप लोग कैसे हैं अई आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आशा कती हूं आप लोग हमेशा अच्छे रहें तो आज के वीडियो में मैं बताना चाहती हूं कि अच्छे लोग कैसे होते हैं वैसा तो सभी लोग अपने को अच्छा ही समझते हैं, अपने को बुरा बूलता कौन है, लेकिन फिर भी कुछ क्वालिटीज और मैरिक्स ऐसी हैं, जो जिस इंसान में होती हैं, तो वो रिली गुड होता है, और सब को भी वैसा बनने का प्रयास करना चाहिए, कोशेश करनी मैं चाहिए, क्योंकि अच्छा इंसान होना गॉल्ट की नजर में बहुत अच्छा है. यूदि की अच्छा इंसान होना दो अच्छा ही सबली लोग अपने को अच्छा ही माते हैं, तो कुछ कॉलिटीज आज मैं आपको बताऊंगी, जो जो मतलब इंसान में हो तो और वही कुछ ऐसी क्वालिटी बताना जिससे पता चले कि ये इनसान अच्छा है या बुड़ा है और आप लोग हुई जोग करना और बहुत ध्यान से सुनना क्योंकि सभी लोगों के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वह रियली अच्छे इंसान है कि नहीं अच्छे इंसान की सबसे बड़ी क्वालिटी ये होती है कि वह दो लोगों में फाइट कराके कभी खुश नहीं होता है तो जो लोग ऐसा करते हैं तो प्लीज सुधर जाएं क्योंकि आप लोगों में फाइट कराके जो मज़े लेते हैं वह बहुत खराब बात है और फिर बलकि उन लोगों में कंप्रोमाइस कराके उनको अच्छा करने की कोशिश करिए और दूसरी बात यह है अच्छे इंसान होनी चाहिए कि उसे ज्यादा दूसरों की बुराई भलाई नी करने चाहिए लेकिन बुराई भलाई नी करने चाहिए लेकिन बुराई नी करने चाह कि समाज की बाते हो सकती हैं, जबूर ही नहीं कि किसी इंसान की परस्नली बुराइयां ही खींच-खींच के निकाल नहीं हैं हमको, उन लोगों से आप सालना नेए, क्योंकि जो ऐसे लोग होते हैं वो आपका भी टाइम वेस्ट करते हैं और खुद अबना भी टाइम वेस्ट आपकी नजर पर डिपेंट करता है कि आपकी इस चीज को ज्यादा डूंगे ला रहे हैं और कुछ लोगों में बिमारी होती हैं सिर्क बुराइयां कि अच्छी बातें नहीं हैं तो अगर आप लोग किसी की बुराही में ही इंट्रेस्ट लेते हैं तो प्लीज इस चीज को बात करता है और चाहे उसका मतलब हो चाहे ना हो ऐसका काम किसी से ॥ हरो रहा है नहीं हो इस वात से कोई फर्म नहीं पड़ता है व। तिस को ज़से बात करता है सब के नाम का आगी जी लगा लगाएंगे बोलता है, नाम को एस सब भी लोग aky दूसरे का लेते हियं है हम बातचीती तमीज नहीं है, एक पढ़ा लिखा होना और एक आपके बात करने का तरीका अलग-अलग चीज़े हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर कोई एक सही बोलता हो, कई अनपड भी बहुत अच्छे से बोलते हैं, तो ऐसा लगता है कि बहुत एजुकेटेड हैं, तो जो आपक आपकी जो एजुकेशन है, वो आपके ब्युकार में दिखनी चाहिए, जिव एजुकेशन लेकर और डिग्रियां लेकर आपको सजा के नहीं रखनी है, आपके ब्युकेटेड हैं, तो अच्छे से सबसे प्यार से बात करिए, अगर आपकिसी को कुछ दे नहीं सकते हैं, तो कमसे गम प्यास सथ बोल सकते हैं एक अजो के दिल को चोटतना लगे, ऐसा तो बोली सकते हैं यह तो Аपक की बिस में है ही, इसका भी ब्लीज आप लोग धेज आना कि किसी का दिल न दुखे आपप इसे आप की बातोंि से。 तो जहां तक हो आपको कड़वे शब्द दूसरों से नहीं बोलने चाहिए क्योंकि जब आप किसी को कड़वे शब्द बोलते हैं और वो इनसान दुखी होकर बैठ चाता है अपने मन में तो उसका बदला बॉट लेते हैं कि जब कोई भी इनसान को आप बहुत ही हार्ष वर्ट बहुत ही कड़वा बहुत ही तो उसका बदला गौड आपसे लेता है वो इनसान भले ना ले पाए तो इस दीच का अपनी लाइफ में किसी को कमेंट्स पास मत करना कभी किसी को बुरी बाते हैं इतनी मत बोलना कि उसके दिल में चोट लगें क्योंकि हर इनसान की परस्थिती हर इनसान के रहने का तौर तरीका सबकुछ अलग है और एक और अच्छी बात है जो अच्छे इनसानों में होनी चाहिए कि आपको कभी भी किसी के रंग रूप को लेकर कलर को लेकर या उसकी आथिक स्थिती को लेकर कभी भी नीचा नहीं दिखाना चाहिए क्योंकि जो रंग रूप है और बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो गौड गितना है जिसमें उस इंसान का कोई दोश नहीं है तो ऐसे इंसान को अगर आप गुरी नजर से देख रहे हैं या उस पर कमेंट्स पास कर रहे हैं तो यह भी बहुत बड़ा पाप है और उसका बदला गौड आपसे लेगा पर पता चले अगले जनम में आप भी बैसे ही बन गए तो इसलिए कभी भी किसी को बुरा नहीं बोलना चाहिए चाहे कोई फेस में अच्छा है की नहीं और कभी कोई हैंडीगब होता है या कोई असाहाय वेक्ति होता है तो लोग उसका मजाब बड़ाते हैं हर इंसान नह में अच्छी बात होती है कि वो बे मतलम में किसी के बीच में नहीं पढ़ते हैं कि मतलब जहां काम नहीं है वहां भी कूट पड़े और अपनी बातना शुरूर कर दी तो मैटर जो सौल होने वाला था और भरत गया तो इसलिए ऐसा नहीं करना चाहिए कि जो भी बात हो तो इसको प्यार से अच्छे से समझा के सौल किया जा सकता है ज़रूरी नहीं है कि आप उसमें जाके आग लगाएं और लडाई को और बढ़ा दे और और भी अच्छी बाते हैं अच्छे इंसानों की जो अच्छे इंसानों होनी चाहिए तो मैं यह सब इसलिए उसलिए वता कि हर इंसान अच्छे ही मांता है तो आप में अगर यह गोड है कि नहीं है मुझे नहीं बता लेकिन बना लीजी यह गोड आपका यह जीवन सुधाएगा आपका अगला जीवन भी सुधा जाएगा अगले जनम जब लेंगे तो आप अच्छे इंसान बनेंगे आपको कोई कि इस जनम में हम लोग जो ही काम करते हैं जो कर रहे हैं अच्छा काम तो उससे आपका अगला जनम सुखता है तो इस यही सोच के आप लोग अतना काम करिए और सब्सक्राइब रखने का जजवा रखिए अपने अंदर और फल के उमीद बिल्कुल ला कीचिए कि मैंने इसके अपने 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 आपको देलगा वह इंसान भूल जाये आपको अपने इसके अपने इसके यह एल्प करी ति कभी आप मुसीवत में फसराइं होंगे तो गौड आपकी है और अच्छी बात है जो अच्छे इंसानों होनी चाहिए कि वह जानबुरों के प्रतीव ही दय यह मत खुली है वो डोगी हम लोग भी अगले जनम में बन सकते हैं तो अगर आप आज अच्छा बिवार करेंगे जानबुरों के साथ तो आप अच्छा ही रहेगा मतलब मैं नहीं कहना चाहती कि आप क्या बनेगी लेकिन मैं बता रही हूं कि आपको हमेसा जो असाहाय हों तो लाग मातने का भी आपको कोई हक नहीं है इसलिए यह बात हमेगसा आप लोग जियान दखना कि अगर कोई जानबर आंके पास खड़ा है या थेले बर खड़े हो कि आप कोई सामान खा रहे हैं तो पांच रुबए का सामान आप उसको भी दिला सकते हैं कितने मतलब ऐस लोगों को पैसे देखते हैं मैं भी जगे ठील बजाते हूं इसे देर करहा होता हैं विचारीड होगी क्या सुस्ते होगई कि यह सब खा रहे हैं यह सब खा रहे हैं क्या बात है मुझे यू नहीं मिल रहा है कितना मतलब बैड फीलिं होता होगा उन लोग का I can understand तो मैं तो जो गूंते रहते हैं जानवर इतारता नोगों पर तरस काया कीचिये थोड़ा सा और उनको लाक मारने के वजाए कुछ खाने को देधिया और अगर आगर बिल्कुल मन नहीं है आप घरना करते हैं उनसे बिल्कुल मन नहीं कि मैं श्री दॉक को कुछ खाने को दूं लेकिन मैंने अपनी लाइफ में मतलब देखा है बहुत लोगों को कि बहुत बहुत गलत काम करते हैं और यह भूल जाते हैं कि गौर्ड देख रहा है अपने सपने बना रखे हैं जो अपने सपने बना रखे हैं जो अपना फ्यूचर सैट कर रखा है आप उस पर ध्यान दीजिए और फाक्दोगी बुराई बलाई में कुछ नहीं रखा है गलत सही का दंड देने वाले भगवान तो आप लोग प्लीज इन बातों का ध्यान रखिएगा और मैं भी कोशिश परती हूं इन बातों का ध्यान रखोंगी जादे जादे दूसरों की गुराई में इंट्रेस्टना लूँ और अपने काम से काम रखोंगी हम लोगे घर मे लोगे में आएगा तो इसलिए आप लोग सिर्फ और सिर्फ अपने काम से काम तखिए ओके फ्रेंट्स तो बाए बाए कोई बाए लगी हो मेरी तो एम सॉरी लेकिन मुझे अपने समझ से जो सही लगता है मैंने आप लोगों को पताया और आप लोगों प्लीज अगर इस I love you